Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है MD Sami. Revision booster series का ये तीसरा पार्ट है। इस पार्ट में हम लोग CHEMISTRY के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जो बच्चे N.C.E.R.T के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं क्लास टेन के और उन्हें कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है, तो सारे कॉन्सेप्ट को इसीलिए हमने पार्ट वाइज डिवाइड किया है, फिजिक्स, CHEMISTRY एंड बायोलॉजी। तो इनका रिवीजन हम पार्ट वाइज कराएंगे आपको। जिन बच्चों ने कॉपी पेन नहीं लिया है, जल्दी से कॉपी पेन लेके आ जाइए और इस टेस्ट को सीरियसली दीजिए ताकि आपको ये आइडिया लग सके कि आपका कॉन्सेप्ट कितना अच्छा बिल्ड है या क्या आपका वीक पोर्शन है, क्योंकि हमें हर एक वीक पोर्शन को स्ट्रांग बनाना है ताकि आप बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, what is the permissible concentration of residual chlorine present in drinking water in mg per litre. पीने के पानी में मौजूद अवशिष्ट क्लोरीन की अनुमेय सांद्रता mg पर लीटर में क्या है? इसका आंसर है 0.2 टू 2.0 mg पर लीटर। तो जो भी क्लोरीन का कंसंट्रेशन है जो ड्रिंकिंग वाटर में ऐड किया जाता है, जो पीने योग्य पानी है, उसमें 0.2 टू 2.0 mg पर लीटर होना चाहिए। तो जब फिल्ट्रेशन हम लोग करते हैं, अपने घरों में एक्वा गार्ड लगाते हैं या फिर जो प्लांट में फिल्ट्रेशन किया जाता है ड्रिंकिंग वाटर का, जो घरों में सप्लाई होता है, उसमें क्लोरीन ऐड किया जाता है। तो क्लोरीन ऐड इतनी ही मात्रा में होनी चाहिए जो हमारे, जो कि हमारे लिए पीने योग्य है। अगर वो पानी में क्लोरीन की मात्रा ज़्यादा होगा तो हमारे बॉडी में रिएक्शंस हो सकते हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह है। तो इन बातों का भी ध्यान रखा जाता है। तो क्लोरीन वाटर में कहाँ से आता है? तो जब हम लोग उसका फिल्ट्रेशन करते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर को ऐड करते हैं। तो ब्लीचिंग पाउडर को ऐड करने से ऑक्सीजन की मात्रा वाटर में बढ़ जाती है, जिससे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो मर जाते हैं और क्लोरीन उसी से ऐड होता है। तो जो ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला है C A O C L two. अगला क्वेश्चन है, the two metal ions that cause hardness to water are. पानी में कठोरता पैदा करने वाले दो धातु आयन हैं। इसका आंसर है कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम वाटर में मौजूद होते हैं बच्चों। कैल्शियम जो है C A two plus ion जो है और magnesium M G two plus ion. ये देख रहे होंगे आप, प्योर वाटर यानी कि पानी जो बारिश के रूप में धरती में गिरती है, तो जब वो पानी गिरता है तो वो प्योर फॉर्म में होता है, लेकिन जब वो गिरता है तो मट्टी से, ज़मीन से, अर्थ से मिनरल्स ऐड होते हैं उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम, तो जब उसमें ऐड होते हैं तो जब ये ज़्यादा मात्रा में ऐड हो जाते हैं, यानी कि जब इनका कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, सी ए टू प्लस और M G two plus ion का कंसंट्रेशन अगर प्योर वाटर में बढ़ जाता है तो उसी को हम लोग हार्डनेस ऑफ वाटर कहते हैं। हार्डनेस ऑफ वाटर इसी से मालूम चलता है। और जब लो कंसंट्रेशन में रहता है तो उसे सॉफ्ट वाटर कहते हैं, और हार्ड जो है वो इसी के कंसंट्रेशन के बढ़ने की वजह से होता है। तो इन, इन बातों के भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब भी वाटर में, प्योर वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस की मात्रा बढ़ जाए तो वो वाटर हार्ड कहा जाता है, यानी कि हार्ड वाटर। अगला क्वेश्चन है, which among the following is the lightest radioactive element in the periodic table? निम्नलिखित में से कौन आवर्त सारणी में सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व है? इसका आंसर है ट्रिटियम। तो ट्रिटियम जो है वो हाइड्रोजन का आइसोटोप्स है। ये बच्चे सभी जानते होंगे कि हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स होते हैं, दो आइसोटोप्स होते हैं, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। तो हाइड्रोजन जो है उसमें एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है। तो जो ड्यूटेरियम इसका आइसोटोप्स है उसमें मास नंबर बढ़ जाता है, यानी कि एक न्यूट्रॉन उसमें ऐड हो जाता है, इलेक्ट्रॉन एक ही रहता है और प्रोटॉन भी एक ही होता है, बट एक न्यूट्रॉन उसमें आ जाता है। और जो ट्रिटियम है उसमें दो न्यूट्रॉन आ जाते हैं, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होते हैं। तो जो ट्रिटियम है वो सबसे लाइटेस्ट रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, बट जो ड्यूटेरियम है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन है, when diamond is heated at more than 1500 degree Celsius in the absence of air then it turns to। जब हवा की अनुपस्थिति में हीरा 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक गर्म हो जाता है तो यह बदल जाता है। इसका आंसर है ग्रेफाइट। तो सही बच्चे जानते होंगे कि ग्रेफाइट जो है वो कार्बन के कॉम्बिनेशन का एक नमूना है जो चेन बनाता है। तो ग्रेफाइट जो है वो फ्रीली बॉन्डिंग होता है। तो जब डायमंड को हम लोग 1500 डिग्री सेल्सियस में हीट करते हैं वैक्यूम में, यानी कि वहाँ पे एयर मौजूद नहीं होता है, तब ये ग्रेफाइट में बदल जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following method can be employed to test the hardness of water? जल की कठोरता का प्रशिक्षण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि अपनाई जा सकती है?
इसका आंसर है formation of lather with soap, साबुन के साथ झाग का निर्माण। तो हार्डनेस ऑफ वाटर जो है, मैंने आपको बताया कि जब कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयन की मात्रा बढ़ जाए, उसका कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाए, तो वो वाटर हार्ड होता है। तो जब वाटर हार्ड होता है तो वो जब साबुन से आप उसको रब करेंगे तो उसमें झाग नहीं बनेगा, यानी कि फोम क्रिएट नहीं होगा। तो झाग नहीं बनेगा, कम बनेगा, यानी कि वो वाटर हार्ड है। अगर वो सॉफ्ट वाटर से अगर आप हाथ धोएंगे, साबुन मिलाएंगे, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा झाग बनता है। जैसे आप जब नहाते होंगे या हाथ धोते होंगे, देखेंगे अगर सॉफ्ट वाटर होगा तो बहुत ज़्यादा झाग बनेगा। हल्का सा भी साबुन आप लेंगे तो झाग जो फॉर्म होगा, यानी कि जो लेदर बनेगा वो बहुत ज़्यादा बनता है। और हार्ड वाटर का अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो तो झाग कम बनता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is used as a non stick coating for a cooking utensil. निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना पकाने के बर्तनों के लिए नॉन स्टिक कोटिंग के लिए किया जाता है? इसका आंसर है टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन जो मटेरियल है बच्चों, जैसा आप यहाँ पिक्चरों में देख रहे होंगे कि अंडा पकाया जा रहा है पैन में तो वो चिपक नहीं रहा है। अगर आप लोहे के तवे में पकाएंगे तो वो चिपक जाता है। जब हम उसको पकाते हैं तो वो चिपकने लगता है। तो लोहे में जो है वो नॉन स्टिक नेचर नहीं होता है, तो इसीलिए उसमें चिपक जाता है। बट जो अभी पैन आ रहे हैं, जिसे हम लोग नॉन स्टिक पैन के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, उसमें टेफ्लॉन की कोटिंग की जाती है। तो टेफ्लॉन की जो प्रॉपर्टी है वो है नॉन स्टिक, यानी कि वो चिपकने नहीं देता है खाने को जो भी आप उसमें पकाते हैं। तो वो क्या करता है कि टेफ्लॉन जो है हीट ट्रांसफ़र बहुत ही फास्ट करता है। इसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है वो बहुत फास्ट होती है, बट ये अपने टेम्परेचर को राइज नहीं करने देता है उतनी जल्दी, टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है, जल्दी से टेम्परेचर राइज नहीं होता है इसमें, बट ये हीट ट्रांसफ़र बहुत फास्ट करता है। इस प्रॉपर्टी को आप लोग ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस कैसे भी आ सकता है। अगला क्वेश्चन है, During the fermentation of sugar, the compound which is always formed is dash. चीनी के किण्वन के दौरान हमेशा बनने वाला यौगिक। इसका आंसर है इथाइल अल्कोहल। तो इथाइल अल्कोहल के बारे में सभी जानते हैं, जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे कि इथेनॉल, जो कि इसका फॉर्मूला है C two H two O O H, तो जो इथेनॉल बनता है ethyl alcohol, ethyl alcohol fermentation के जरिए से बनाया जाता है। तो जब भी हम शुगर का फर्मेंटेशन करेंगे तो वो अल्कोहल बनेगा। जितने भी दारू की फैक्ट्रियां हैं या वाइन्स की फैक्ट्री हैं, जितने भी वाइन्स की फैक्ट्रियां हैं, वहाँ पे फर्मेंटेशन के जरिए से वाइन्स बनाए जाते हैं, शराब बनाए जाते हैं। तो फर्मेंटेशन एक तरीका है जिससे शुगर सॉल्यूशन को अल्कोहल में कन्वर्ट कर दिया जाता है सड़ा के। तो ईस्ट जो है actually consume the sugar to produce carbon dioxide. जो ईस्ट है वो शुगर को कंज्यूम करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस करता है, और जो उसके बाई प्रोडक्ट्स बनते हैं वो अल्कोहल के फॉर्म में बनते हैं फर्मेंटेशन का। तो इसीलिए इथाइल अल्कोहल जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, the process of removal of carbon particle from the air involves which of the following principle. हवा से कार्बन कणों को हटाने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत शामिल है? इसका आंसर है इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस एक टेक्निक है जिसके जरिए से कार्बन पार्टिकल को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, एयर से निकाल लिया जाता है। तो क्या करते हैं हम लोग, एयर को एक कंपाउंड में, एक कंटेनर में लेके और इलेक्ट्रोड्स का अरेंजमेंट देखिए आप किस तरीके से किया हुआ है, एनोड और कैथोड। तो जब एयर को एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रिसिटी दी जाती है, जब वहाँ पे स्पार्क किया जाता है, तो जो भी कार्बन का चार्ज होता है उसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं और उतना ही इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई दिया जाता है ताकि कार्बन पार्टिकल्स जो हैं वो कैथोड के तरफ जाते हैं और चिपक जाते हैं। तो ये जो टेक्निक है वो कार्बन पार्टिकल्स को अलग करने का टेक्निक है एयर मिक्सचर में से। तो एयर मिक्सचर में से ये टेक्निक इसी तरीके से इस टेक्निक का इस्तेमाल करके कार्बन पार्टिकल्स को हटाया जाता है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि जितना ये चार्ज देता है वो कार्बन के चार्ज के बराबर होता है ताकि कार्बन पार्टिकल उसमें चिपक जाए। और भी पार्टिकल्स आके उसमें चिपकेंगे, पर जब तक वो चिपकेंगे तब तक वो कार्बन को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the one of the following is commonly used for pulp bleaching in the paper industry? कागज के उद्योग में लुगदी विरंजन के लिए आमतौर पर निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? इसका आंसर है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, जिसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ टू। तो जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है ये क्रीम में भी इस्तेमाल किया जाता है, जो भी आप क्रीम से इस्तेमाल करते हैं उसमें भी इस्तेमाल किया जाता है ब्लीचिंग के लिए, जो कि कलर को फेड कर देता है, यानी कि वाइट कर देता है। ब्लीचिंग मीन्स होता है कलरलेस बनाना किसी भी चीज़ को। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है पेपर इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा मात्रा में, क्योंकि जो पेपर्स बनाए जाते हैं वाइट बनाए जाते हैं, जो क्वालिटी दी जाती है, ब्राइटनेस जो आप देखते होंगे अलग-अलग क्वालिटी के पेपर्स आते हैं। कुछ पेपर्स बहुत ही हाई क्वालिटी के होते हैं जो साइन करते हैं, जैसे कि जिसमें फ़ोटो उतारा जाता है। जो फोटो कॉपी वाले पेपर्स होते हैं वो थोड़ा नॉर्मल होते हैं, जो मैगजीन्स के पेपर होते हैं बहुत ही स्लिपरी और शाइनी होते हैं। तो ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड का इस्तेमाल करके इस पेपर को क्वालिटी दी जाती है।
और इसका इस्तेमाल क्रीम में भी किया जाता है। इसी तरीके से जो ब्लीचिंग एजेंट है एक सी ए ओ सी एल टू, जिसके बारे में मैंने आपको बताया पहले क्वेश्चन में कि वो पानी को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या लॉन्ड्री में इस्तेमाल किया जाता है कपड़ों को साफ़ करने के लिए। उसी तरीके से हाइड्रोजन परऑक्साइड का इस्तेमाल जो है वो पेपर इंडस्ट्री में किया जाता है ताकि पेपर को बनाया जा सके अलग-अलग क्वालिटी के, और क्रीम में भी इसका इस्तेमाल होता है। अगला क्वेश्चन है, diamond does not conduct electricity because of which of the following reason. निम्नलिखित में से किस कारण से हीरा बिजली का संचालन नहीं करता है? इसका आंसर है due to absence of free electron. तो डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। जैसा आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे, कार्बन जब डायमंड के रूप में अरेंज होता है तो जो ये कार्बन का एलोट्रॉप है डायमंड, वो बहुत ही कॉम्पैक्टली अरेंज होता है। हर एक कार्बन अटैच होता है एक दूसरे से, कोई भी एक सिंगल इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं होता है, सारे इलेक्ट्रॉन बॉन्ड क्रिएट कर देते हैं, जिस वजह से जब फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद ही नहीं है तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कैसे होगा। जैसा कि आपने पढ़ा होगा चैप्टर में, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में, कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए सबसे पहले चार्ज को मूव होना चाहिए। तो चार्ज मूव कब होगा? जब आप पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करेंगे। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करने से चार्ज मूव होते हैं, यानी कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं, तो फ्री इलेक्ट्रॉन मूव होता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है। तो डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं होता है, जिस वजह से डायमंड जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, Which of the following process is involved in the manufacturing of iron from iron ore? निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया लौह अयस्क से लोहे के निर्माण में शामिल है? इसका आंसर है रिडक्शन। तो रिडक्शन टेक्निक का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है बच्चों कि जैसा भी आप लोगों ने पढ़ा भी होगा चैप्टर्स में, जब मेटल्स का हम लोग एक्सट्रैक्शन करते हैं तो एक्सट्रैक्शन में हम लोग रिडक्शन टेक्निक का भी इस्तेमाल करते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस का भी इस्तेमाल करते हैं, फ्रैक्शन डिस्टिलेशन का भी इस्तेमाल करते हैं। बट जो आयरन ओर होता है वो ऑक्साइड के फॉर्म में मौजूद होता है अर्थ क्रस्ट में।
और सल्फाइड के फॉर्म में मौजूद होता है, बट मोस्टली जो है आयरन आपको ऑक्साइड के फॉर्म में मिलेगा। तो ऑक्साइड के फॉर्म में जब आयरन मिलता है तब उसे हमें रिड्यूस करना होता है, यानी कि ऑक्सीजन को हटाना होता है। जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि कई तरह के रिएक्शंस होते हैं, decomposition reaction, combination reaction, neutralisation reaction, displacement. उसी तरीके से ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन होता है। तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है ऑक्सीजन को ऐड करना। जब आप किसी एलिमेंट में ऑक्सीजन को ऐड करते हैं, जैसे अगर हाइड्रोजन में ऑक्सीजन को ऐड करें तो एच टू ओ बनाता है, यानी कि वाटर फॉर्म होता है। उसी तरीके से अगर आप ऑक्सीजन को हटाएंगे वाटर में से तो एच टू गैस बनेगा। तो ये रिडक्शन टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है आयरन ओर से आयरन को निकालने के लिए। और ये आप देख रहे होंगे जो फर्नेस है, यहाँ पे फर्नेस में आयरन ओर को डाला जा रहा है और कोक को भी डाला जा रहा है। और ये जो टेम्परेचर है वो 1200 से 1400 डिग्री सेल्सियस की टेम्परेचर है, जिसमें आयरन ओर को रिडक्स, रिड्यूस किया जाता है, यानी कि ऑक्सीजन को हटाया जाता है और वहाँ से आयरन पिघल के मोल्टन आयरन के फॉर्म में निकल के आता है। अगला क्वेश्चन है, what is the term used for addition of suitable impurities into semiconductor for modulating its properties? अर्धचालक में उसके गुणों को संशोधित करने के लिए उपयुक्त अशुद्धियों को जोड़ने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर है डोपिंग। तो डोपिंग किया जाता है बच्चों सेमीकंडक्टर में ताकि हम एन टाइप या पी टाइप सेमीकंडक्टर को बना सकें। तो ये इम्प्योरिटीज़ हैं जिसको ऐड किया जाता है सेमीकंडक्टर में। जब हमें प्योर सेमीकंडक्टर बनाना होता है तब हम लोग जर्मेनियम और सिलिकॉन का इस्तेमाल करते हैं, बट हमें जब उसके प्रॉपर्टीज़ को मॉड्यूलेट करने का इस्तेमाल करना होता है, यानी कि सेमीकंडक्टर के प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना होता है, तब हम लोग डोपिंग करते हैं और वहाँ पे पी टाइप या एन टाइप सेमीकंडक्टर को बना लेते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे कि बोरोन को ऐड किया जा रहा है सिलिकॉन के साथ सेमीकंडक्टर को बनाने के लिए, तो बोरोन का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं लास्ट सेल में, तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स तो उसे कंबाइन हो जाएंगे, तो बट जो एक जो होल बच जाता है, तो ये होल इसलिए बनता है क्योंकि सिलिकॉन्स के चार होते हैं, तो तीन तो कंबाइन हो जाएंगे बट एक जो है वो कंबाइन नहीं हो पाएगा, तो वहाँ होल क्रिएट हो जाता है, इसलिए यहाँ इसको पी टाइप सेमीकंडक्टर कहा जाता है। तो इस तरीके से पी टाइप सेमीकंडक्टर को बनाया जाता है। अगला जो है आप देख रहे होंगे कि एंटीमनी का इस्तेमाल हो रहा है, तो एंटीमनी के में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, सॉरी पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो पांच इलेक्ट्रॉन होने से क्या होगा कि जब इसमें हम सिलिकॉन्स को कंबाइन करेंगे तो इसके चारों बॉन्ड तो बन जाएंगे, बट एक इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्री इलेक्ट्रॉन बच जाएगा, जैसा आप देख रहे होंगे। तो इसे एन टाइप सेमीकंडक्टर कहा जाता है। तो पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर को बनाया जाता है।
डोपिंग के जरिए से, ताकि हम सेमीकंडक्टर के प्रॉपर्टीज़ को मॉड्यूलेट कर सकें, यानी कि चेंज कर सकें। अगला क्वेश्चन है, Which of the following instrument is used to measure the change in the volume of gases? गैसों के आयतन में परिवर्तन को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर है इडियोमीटर। तो जैसा आप जानते हैं कि इडियोमीटर जो है वो चेंज इन वॉल्यूम, अगर मेरे पास जो भी गैसेस मौजूद हैं, अगर उसकी खपत हो रही है या कितना वॉल्यूम प्रेजेंट है उसको नापना है, तो ये एक इंस्ट्रूमेंट है इडियोमीटर, जिसके जरिए से वॉल्यूम ऑफ गैसेस यानी कि उसको नापा जाता है। अगर उसमें बदलाव हुआ है तो उसको भी ये नाप के बताएगा कि कितना चेंज हुआ है वॉल्यूम ऑफ गैसेस में। अगला क्वेश्चन है, Which of the following gas is used in the preparation of bleaching powder? निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग विरंजनक चूर्ण बनाने के लिए किया जाता है? इसका आंसर है क्लोरीन। तो क्लोरीन गैस का जो इस्तेमाल है वो ब्लीचिंग पाउडर के फॉर्मेशन के लिए किया जाता है। जैसे आप लोग जानते होंगे कि स्लैक्ड लाइम यानी कि सी ए ओ टू, ये बेस है चूना, चूना आप लोग जानते होंगे स्लैक्ड लाइम कहा जाता है उसको। उसमें हम लोग क्लोरीन गैस को ऐड कर देते हैं और उससे हम लोग ब्लीचिंग पाउडर को प्रिपेयर कर लेते हैं, यानी कि C A O C L two prepare होता है और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस यानी कि वाटर के फॉर्म में निकल जाता है, एच टू ओ, यहाँ पे वाटर रिलीज होगा। जब आप ब्लीचिंग पाउडर बनाएंगे तो वाटर रिलीज होगा। यहाँ पे जो इक्वेशन है ये C A O H two plus C L two, तो ये बनाएगा आपको C A O C L two plus H two O, यानी कि वाटर रिलीज होगा और मेरा ब्लीचिंग पाउडर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the quantity of a heat required to change a unit mass of a solid into a liquid at atmospheric pressure at its melting point is called. किसी ठोस के इकाई द्रव्यमान को उसके गलनांक एवं वायुमंडलीय दबाव पर द्रव के बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को कहा जाता है।
इसका आंसर है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन वो हीट होता है जिससे जो सॉलिड है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए। जब हम बर्फ़ को फ्रिज से निकाल के रखेंगे तो जैसे ही वो पिघलना, जैसे ही वो पिघलना चालू होगा, जरा सा भी पिघलेगा तो वो उस टाइम पे जो टेम्परेचर होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस ही होता है। बट जो वो हीट लेता है, जो एनर्जी वो लेता है, जितनी एनर्जी उसको रिक्वायर्ड होती है लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए, उसे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहा जाता है। इसी तरीके से लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी होता है कि लिक्विड जो है वो गैस में बदल जाए बिना टेम्परेचर को चेंज किए हुए। अगला क्वेश्चन है, when a beam of light is passed through a colloidal solution then the light gets dash। जब प्रकाश की किरणें कोलाइडी विलयन से गुजार, गुजारी जाती है तो प्रकाश डैश। इसका आंसर है स्कैटर्ड। तो जो लाइट बीम है, जब आप लाइट बीम को पास करेंगे, जैसा आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे कि लाइट बीम को जब पास किया जा रहा है प्योर वाटर में तो सिंगल स्पॉट फॉर्म हो रहा है। जैसे ही उसमें इम्प्योरिटी मिलाई जा रही है, यानी कि सॉल्यूशन को जब कोलाइडल सॉल्यूशन बनाया जा रहा है तो लाइट जो है वो पूरी फैल जा रही है, स्कैटर हो रही है। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी कह सकते हैं इसको। तो यहाँ से आपको कई तरह के क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अगर हम बीम ऑफ लाइट को पास करें कोलाइडल सॉल्यूशन से तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, किस अफेक्ट को बोलेंगे, तो इसे टिंडल इफेक्ट भी कहा जाता है। इसका आप लोग जो, जो नेचर में है वो मॉर्निंग में देखने को मिलता होगा। जब आप जंगलों में जाते हैं तो हल्का सा भी अगर एयर मिलता है, जब धूप आती है तो लाइट क्या पूरी फैल जाती है। तो वो चीज़ आप लोग को फॉग में भी देखने को समझ में आता है, ठंडी के दिनों में ज़्यादा दिखता है टिंडल इफेक्ट। अगला क्वेश्चन है, nitric acid does not react with which of the following metal. तो नाइट्रिक एसिड अम्ल निम्नलिखित में से किस धातु के साथ अभिक्रिया नहीं करता है? इसका आंसर है गोल्ड। तो गोल्ड जो है वो लीस्ट रिएक्टिव मेटल है और जो नाइट्रिक एसिड है वो हाईली रिएक्टिव सॉल्यूशन है। तो बट ये रिएक्ट नहीं करते हैं क्योंकि गोल्ड जो है वो लीस्ट रिएक्टिव है, इस वजह से रिएक्ट नहीं करते हैं। इनका रिएक्शन कब होता है? जब हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड को one is to three concentration में मिलाते हैं तब जाके ये रिएक्शन करता है, जिसका नाम जो सॉल्यूशन है वो है एक्वेरेजिया। एक्वेरेजिया बनता है। जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे, तो जब हम लोग सोना को साफ करते हैं, यानी कि जब उसकी क्लीनिंग की जाती है तो एक परत जो है वो खा जाता है। जब हम लोग वन इस टू थ्री के रेशियो में हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड को मिलाते हैं तब जो है एक्वेरेजिया बनता है, जिसका टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है सोने को साफ करने के लिए, तो सोना वो साफ नहीं होता है, एक परत उसका खत-, खा जाता है ये एसिड, जिसे हम लोग कहते हैं कि सोना साफ हो गया है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following calcium salt is used as a fertiliser? निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम लवण उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है कैल्शियम सल्फेट। तो कैल्शियम सल्फेट जो है, जब हम लोग कैल्शियम का रिएक्शन सल्फ्यूरिक एसिड से कराएँगे, यानी कि C A plus H two S O four, तो हमें सॉल्ट मिलेगा, यानी कि कैल्शियम सल्फेट मिलेगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा। तो जैसा आप लोग जानते हैं कि जब हम लोग किसी मेटल का रिएक्शन एसिड से कराते हैं तो सॉल्ट प्लस वाटर बनता है। तो जो आप लोग जानते हैं वही उसी का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। तो कैल्शियम सल्फेट जो सॉल्ट है उसका इस्तेमाल एज अ फर्टिलाइजर किया जाता है। जब हमें कि कोई भी ज़मीन पे जब खेती करनी होती है तो जब कैल्शियम की मात्रा घट जाती है तो हमारा जो क्रॉप है वो प्रॉपरली ग्रो नहीं कर पाता है, जिसके वजह से हमें फर्टिलाइज़र को ऐड करना होता है सॉइल में, ताकि कैल्शियम की मात्रा बढ़े और जो क्रॉप है वो प्रॉपरली ग्रो कर सके। बहुत से प्लांटेशन में इसका इस्तेमाल होता है। कॉटन का प्लांट जब हम लोग ग्रो करते हैं या फिर जब हम लोग खेती करते हैं धान की या फिर गेहूं की, तो क्रॉप जो है प्रॉपरली नहीं ग्रो हो पाता है कैल्शियम की कमी की वजह से। तो एज अ फर्टिलाइजर हम लोग कैल्शियम सल्फेट का इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक सॉल्ट है। अगला क्वेश्चन है, which of the following metal has the maximum thermal conductivity? निम्नलिखित में से किस धातु में अधिकतम तापीय चालकता है? इसका आंसर है सिल्वर। तो सिल्वर जो चांदी है उसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो बहुत ही हाई होती है और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी हाई होती है। इस बात को आप लोग एकदम दिमाग में बसा लीजिए बच्चों। बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होता है कि जो गोल्ड है उसकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है या थर्मल कंडक्टिविटी है ज़्यादा होती है, बट ऐसा नहीं है, ये टोटली रॉन्ग कॉन्सेप्ट है। सिल्वर जो है चांदी, वो थर्मल कंडक्टिविटी भी उसमें ज़्यादा होती है और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी इसकी हाई होती है। इस पॉइंट को आप लोग को एकदम याद रखना है। तो इसकी जो थ-, थर्मल कंडक्टिविटी मीन्स थर्मल को कंडक्ट करना, हीट को ट्रांसफ़र करना वन पॉइंट से अनदर पॉइंट। जब एक जगह से दूसरे जगह हीट की ट्रांसफ़र होती है तब उसे हम लोग थर्मल कंडक्टिविटी कहते हैं। उसी तरीके से जब चार्ज मूव होता है तो उसे हम लोग इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कहते हैं। तो जो ये कंडक्टिविटी टर्म है, ये कंडक्ट करना, इसका मतलब कंडक्टर जो बस में होता है कंडक्टर वो क्या करता है, लोगों को या बस को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाता है। इसी तरीके से जो है थर्मल कंडक्टिविटी में हीट को ट्रांसफ़र किया जाता है और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में इलेक्ट्रिकल को ट्रांसफ़र किया जाता है। तो थर्मल कंडक्टिविटी जो है सिल्वर की और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हाई होती है, ये तुरंत ही पिघल जाता है। जैसे आप इसको हीट देंगे तुरंत ये पिघल जाएगा। तो इसका आप लोग को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, व्हाट इज ड्राई आइस, सूखी बर्फ क्या है? इसका आंसर है सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। तो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड जैसा आप लोग जानते हैं कि ये जो है इसको ड्राई आइस कहा जाता है। ये आप लोग पढ़े होंगे सेवन एट में कि ड्राई आइस जो है, जिसे हम लोग ड्राई आइस बोलते हैं, वो सॉलिड यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जब हम लोग सॉलिड का फॉर्म दे देते हैं तो वो ड्राई आइस बन जाता है। तो इससे क्या होता है कि भाप यानी कि धुआं निकलता है सफ़ेद कलर का, जिसका इस्तेमाल जो है फायर एक्सटिंग्विशर में किया जाता है। तो अगर आपको क्वेश्चन आए कि फायर एक्सटिंग्विशर में किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो ड्राई आइस का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। या आप देखते होंगे पिक्चरों में जो धुआं धुआं का पूरा सीन बनाया जाता है, या मैरिज रिसेप्शंस में आपने देखा होगा कि एक लुक दिया जाता है बेहतरीन, जब दूल्हा दुल्हन जो है जब एंट्री करता है तब वहाँ पे धुआं धुआं क्रिएट होता है, तो उसे ड्राई आइस के ज़रिए से वो क्रिएशन किया जाता है, तो जो कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है उसका इस्तेमाल होता है। तो ज़्यादातर जो इसका इस्तेमाल है वो फायर एक्सटिंग्विशर में किया जाता है। इस पॉइंट को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। आई होप सारे बच्चों ने बहुत ही अच्छे से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया होगा, सारे फैक्ट्स मैंने बहुत ही अच्छे से बताया है, सारे बच्चों को बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। इनके आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।